गुड मॉर्निंग, आप सभी लोगों का वेलकम है। English Class 11 आपको करवाने वाले हैं Model question paper जो पूछे जाएंगे 2024 एग्जाम में। आप टोटल को है, टोटल आपका 40 MCQ एग्जाम में पूछा जाएगा। वन क्वेश्चन रहेगा एक मार्क का। टोटल नंबर क्वेश्चन कितना रहेंगे? 40। ईच क्वेश्चन आपका कैरी रहेगा 1 मार्क का। 4 ऑप्शंस गिवन रहेगा। Students expected to select the most appropriate answer करना है आपको। All the questions compulsory, no marks will be deducted for wrong answer. कोई मार्क्स ऐसा नहीं कटेगा क्वेश्चन, अगर कोई क्वेश्चन रॉन्ग करते हैं उसका मार्क्स आपका कटेगा भी नहीं। यानी कि 40 क्वेश्चन रहेगा आपका और 40 मार्क्स का रहेगा आपको। आइए तो पूरा एक्सप्लेन करेंगे हर क्वेश्चन का MCQ को, क्वेश्चन भी हो उसका आंसर भी बताएंगे। आपको टाइम मिलेगा एक घंटा। वीडियो को लास्ट तक वॉच करेंगे, लाइक शेयर फर्स्ट टाइम होंगे सब्सक्राइब कर दें। आगे भी आपको इंपॉर्टेंट MCQ करवाया जाएगा English Class 11 एग्जाम का। तो एग्जाम होने वाला है आपका फरवरी मंथ में। आइए आते हैं कुछ देखिए लिखा हुआ है मल्टीपल चॉइस, जिसको कहा जाते हैं MCQ। Read the passage given below and answer the question from 1 to 5 करना है। The concept of an renewable energy has gained significant attention in the recent year. देखिए आपका पैसेज दिया गया, ठीक है। पैसेज पढ़ना है, as we way to reduce our dependence on fossil fuels and combat climate change, solar, wind, wind, hydroelectric, geothermal and biomass are examples of renewable. ये सब क्या एग्जांपल है रिन्यूएबल एनर्जी का सोर्सेस का। These sources are considered renewable because they can replenish naturally, unlike fossil fuels, which take millions of years to form and are finite. One of the main advantages of renewable energy is that it environmental friendly है। Renewable energy sources do not produce greenhouse gases को produce नहीं करता है, which contribute to positive climate change. They also do not produce harmful air pollutants like sulfur dioxide and nitrogen oxides. आइए देखिए क्वेश्चन फर्स्ट पे आते हैं। MCQ क्या कहता है, solar, wind, hydro electric, geothermal and biomass are example of dash source. किसका है? रिन्यूएबल फॉसिल बताएं ना, ये सब क्या है आपका रिन्यूएबल एनर्जी है। तो 1 का हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 2 पढ़ते हैं, what take millions of years to form and are finite. कितना टेक मिलियंस ऑफ ईयर्स लगता है टू फॉर्म एंड फाइनाइट को? Renewable energy sources, fossil fuels, non renewable, none of. बताएंगे 2 नंबर का ये हो जाएगा फॉसिल फ्यूल्स। क्या होता है ये मिलियंस ऑफ ईयर्स लग जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आंसर आपका क्वेश्चन नंबर 2 का। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आपका थर्ड नंबर। देखिए थर्ड नंबर कहता है आपका which of, which of the following is are harmful air pollutant. कौन जो है आपका हार्मफुल नुकसानदायक पॉल्यूटेंट है? देखिए ऑप्शंस दिए गए हैं आपका ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, हाइड्रोक्साइड की सल्फर डाइऑक्साइड। बताइए देखिए सबसे खतरनाक जो है आपका सल्फर डाइऑक्साइड है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्ड का।
बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 पे, what is one of the greatest advantages of renewable energy source. सबसे ग्रेटेस्ट एडवांटेज लाभदायक कौन सा है रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस का, वो बताना है क्वेश्चन नंबर 4 का। तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इट इज इन्वायरमेंट फ्रेंडली। क्या इट इज पढ़ाई भी है पैसेज में आपको। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 5 पे, which of the following mean the same as generate from the passage. देखिए जनरेट सेम मीनिंग मतलब सिनोनिम वर्ड का मतलब सेम मीनिंग क्या होता है बताना है क्वेश्चन नंबर 5 पे। इसका मतलब होता है उत्पन्न करना, बनाना, क्या करना, नाम ही है जनरेट, क्या करना, जनरेट करना। तो हो जाएगा देखिए रिक्रिएट, प्रोड्यूस, रिस्टोर, क्या हो जाएगा प्रोड्यूस करना। तो 5 का हो जाएगा option number B right answer. बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 6 नंबर पे। 6 नंबर का आता है एब्रीविएशंस आर फ्रीली यूज्ड। एब्रीविएशंस जो है कहाँ पे यूज किया जाता है, नोटिस में, लेटर में, नोट मेकिंग में, आर्टिकल। बताएँ क्वेश्चन में देखिए एब्रीविएशन यूज किया जाता है नोट मेकिंग में। 6 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 7 बढ़ते हैं, the summary of the passage contains, क्या कंटेन्स करता है, देखिए वो कंटेन्स करता है, मेन बताता है आइडिया के बारे में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आंसर क्वेश्चन नंबर 7 का। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 8 पे, how would you address the recipient of an formal letter का एड्रेस कैसा होना चाहिए बताएंगे 8 नंबर का। तो होना चाहिए डियर सर या तो होना चाहिए मैडम होना चाहिए। फॉर्मल लेटर किसका, डियर सर या तो डियर मैडम, ठीक है। Option number C right answer question number 8 का। बढ़ते हैं क्वेश्चन में देखिए आपका 9th नंबर पे। 9th नंबर का the letter to the editor are written, किससे लिखा जाता है न्यूज़पेपर को, स्कूल, कॉलेज या क्लब, ये लिखा जाता है न्यूज़पेपर को। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 9 का। 10 पे आते हैं, what should not be include in report writing में क्या जो है शामिल नहीं होता है बताएं क्वेश्चन नंबर 10 पे। तो पर्सनल कमेंट्स में नहीं करना, डाटा लिखना है आपको, इंफॉर्मेशन करना है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 10 का। पढ़ते क्वेश्चन 11 पे, in report writing narration of the event is always done, कहाँ लिखा जाता है बताइए रिपोर्ट राइटिंग नरेशन को जो है ऑलवेज डन, डन कहाँ पे होता है, प्रेजेंट फॉर्म में, सिंपल फ्यूचर फॉर्म में, इमीडिएट पास्ट फॉर्म में कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस फॉर्म, बताएंगे क्वेश्चन नंबर 11 का। ये होता है पास्ट फॉर्म, माने क्या कहेंगे इमीडिएट पास्ट फॉर्म कहेंगे। तो 11th का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर क्वेश्चन 11th का। बढ़ते हैं क्वेश्चन देखिए ट्वेल्थ नंबर। ट्वेल्थ नंबर का आता है आपका what should be the first paragraph of an article be all about, क्या होता है आर्टिकल का फर्स्ट पैराग्राफ वो बताना है क्वेश्चन नंबर 12 का। 12 का हो जाएगा option number A brief introduction of the topic, option number A right answer. बढ़ते हैं क्वेश्चन थर्टीन नंबर पे। थर्टीन नंबर कहता है what can be written in conclusions in article writing में क्या रिटर्न कंक्लूजन क्या होता है, ठीक है, मतलब होता है कि निष्कर्ष क्या होना चाहिए। थर्टीन नंबर की बात करेंगे, इसमें होना चाहिए आपको सजेशंस और रेमेडियल मेजर्स दोनों होना चाहिए, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट थर्टीन नंबर पे।
बढ़ते हैं 14 number, choose the grammatical correct sentence for the given jumble sentence को करना है, ठीक है। Is island is Sri Lanka is an Indian Ocean, ठीक है। बताइए क्या हो जाएगा, देखिए फोर्टीन नंबर का तो क्या हो जाएगा, Sri Lanka is an island in the Indian Ocean हो जाएगा। देखिए तो ये आपका बन रहा है आंसर, श्रीलंका पहले आएगा, फिर is an island in the Indian Ocean, ये परफेक्ट बन रहा है आपका सीक्वेंस। तो 14 का option number B right answer. बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन नंबर पे आ रहे हैं। 15 नंबर चूज ग्रामेटिकल सेंटेंस करना है गिवन जब सेंटेंस में सेंटेंस आपका क्या होगा फिफ्टींथ नंबर का, तो यहाँ देखिए हो जाएगा शेक्सपियर, देखिए पहले शेक्सपियर आ जाएगा, फिर इज द आएगा, फिर ग्रेटेस्ट आएगा, ड्रामेटिस्ट इन द वर्ल्ड, तो यहाँ हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा फिफ्टींथ का ए राइट आंसर। बढ़ते हैं 16 नंबर पे, bread and butter dash our daily, देखिए बेसिक का डेली ब्रेकफास्ट क्या है, ब्रेड बटर डेली खाने का है। तो देखिए ब्रेड बटर क्या है, एक ही चीज़ का, एक ही आइडिया का बताता है, इसलिए क्या है आपका सिंगुलर है, तो भर भी क्या आएगा सिंगुलर आएगा। 16 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी लगा, जब भी रहेगा bread and butter, bread and butter, curd and जो रहेगा आपका पल्स, ठीक है, आपका रहेगा आपका राइस एंड रहेगा कहते हैं मिल्क, सॉरी राइस एंड रहेगा पल्स, तो समझना है आपका सिंगुलर है, इसलिए आपका इज यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 17 नंबर पे। 17 का था if I fell when I dash the road, बताएं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन नंबर का, seventy I fell when I was crossing, जब मैं रोड को क्रॉसिंग कर रहा था मैं गिरा, ठीक है। सेवनटीन का option number D right answer. बढ़ते eighteen number, you dash leave now if you wish, बताएं क्वेश्चन एटीन नंबर का हो जाएगा यू मे, क्या हो जाएगा option number A right answer. बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन नंबर पे, 19 नंबर बढ़ता है dash you swim, dash you swim, क्या तुम तैर सकते हो, सेंस आ रही है ना, इसलिए हो जाएगा कैन हो जाएगा आपका मॉडल verb, can you swim, option number A वो राइट आंसर। 20 बाद the big girl in the poem a photograph refers to, photograph जो है किसे करता है रेफर्स, ये करता है फोटोग्राफ जो है पोएट्स के माँ को रेफर करता है, हो जाएगा option number B poet's mother, option number B right answer 20 number का। आते हैं 21 नंबर पे, 21 नंबर कहता है which month of the year has mention in the poem the Lebanon, Lebanon top जो पोएम है क्लास इलेवेंथ में कौन किस मंथ के बारे में बात किया गया, इससे बात किया गया सितंबर मंथ के बारे में, option number C right answer. 22 पे आते हैं in the poem the voice of the rain which following is personified, किसको इंडिकेट करता है बताइए। 22 नंबर पे ये करता है रेन को, नाम ही देखिए रेन यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है आपका, क्वेश्चन में मिल गया आंसर, तो option number D right answer. आते हैं क्वेश्चन नंबर 23 नंबर पे आते हैं, one can find one's lost childhood in, ये हो जाएगा देखिए the face of a child, option number C right answer. 24 according to the poem father to son who speak like stranger के बारे में <clears throat> किसने बात किया, देखिए बात किया गया father and son, option number A right answer.
25 नंबर पे आते हैं, why did the author's grandmother accompany to his, his school. क्या जो है ग्रैंडमदर का अकम्पेनी साथ होता है अपने स्कूल में, तो ये हो जाएगा because it was attach to the temple, option number A right answer. बढ़ते हैं 26 नंबर, the grandmother of Khushwant Singh believe that the education should, education कैसा होना चाहिए, एजुकेशन होना चाहिए रिलीजियन बेस्ड पे, धार्मिक पे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 26 पे। 27 नंबर देखिए बात करेंगे हम लोग, 27 नंबर देखिए कहता है क्या चीज़ आपका, how many years did Gordon Cook his wife spend in honouring their seafaring skills. बताएंगे 27 नंबर का हो जाएगा 16 years, option number C right answer. 20 बढ़ते हैं, who joined Gordon Cook in Cape Town the tackle the southern Indian Ocean, किसने ज्वाइन किया था बताएंगे 28 नंबर का, ये ज्वाइन किया था आपका Larry Vigil Herb Herb Sigler, option number D हो जाएगा राइट आंसर। 29 नंबर देखिए बढ़ते हैं आपका, 29 नंबर कहता है the tomb of king Tut was discovered by, Tut को डिस्कवर्ड किसके द्वारा किया गया था, हेवार्ड कार्टर के किया था, हॉवर्ड कार्टर द्वारा किया गया discovered, option number B right answer. 30 number के बढ़ते हैं, 30 नंबर कहता है the place where Egyptian kings were buried is known as, उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है valley of kings, option number D right answer. 31 number आते हैं, गंग, Gangadhar Pant Gaitonde was a professor of, Gangadhar Pant जो है गायटोंडे प्रोफेसर किसका थे, 31 नंबर वो प्रोफेसर थे हिस्ट्री का, तो option number C right answer. 32 number पे आते हैं, where did the author go to the complete the Kora, कहाँ ऑथर गए थे कोरा को कंप्लीट करने के लिए। 32 नंबर का हो जाएगा माउंट कैलाश गए थे, option number C right answer. आइए 33 नंबर पे आते हैं, what did Lamjo give the author as farewell present, 33 number का हो जाएगा option number A sheepskin coat, option number A right answer. 34 number पे बात करते हैं, how many time did the author visit Mrs Darling's house, जो है ऑथर कितना मिसेस डार्लिंग हाउस के विजिट की थी बताएं। 34 नंबर का वो दो बार, कितना, ट्वाइस बार, option number B right answer. 35 number पे आते हैं, the summer of the beautiful white horse is a short story to dash boys, किसका दो बॉय का था स्टोरी बताएं। 35 नंबर का ये अर्मेनियन का है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आपका राइट आंसर। आइए बात करते हैं 36 नंबर पे, who was the true owner of the beautiful white horse का जो है ट्रू ऑनर किसे कहा जाता है बताएंगे। यह देखिए घोड़ा था ना, जॉन बायरो का था, ठीक है, जो लेके आ गया था अरम लेके, वो मुराद दोनों करता था, ठीक है, जॉन बायरो का था ये beautiful white horse, option number D right answer. 37 पे आते हैं, who has been telling the fortune of Mrs Pearson, जो है किसने टेलिंग किया 37 नंबर पे, तो ये हो जाएगा मिसेस मिसेस फिट्जर, फिट्जराल्ड होगा, तो option number A right answer. I thirty eight number, Andrew Manson was dash by Andrew Manson जो है प्रोफेशन से क्या थे? टीचर, लॉवर, डॉक्टर की मैसन। थर्टी एट नंबर वो डॉक्टर थे, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका राइट आंसर। आइए अब बात करेंगे thirty nine number, the king lost his crown under the ark because, thirty nine देखिए हो जाएगा the ark was build too low, क्या था, वो छोटा था वो। आइए आते हैं लास्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी पे आते हैं। According to the poem the tale of Melon City who was finally hanged, किसे लास्ट में जो है फांसी पे अटका दिया गया था बताएंगे। यह लटका दिया गया था राजा को ही फांसी पे अटका दिया गया था। यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा the king हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। ये आपके थे जो करवा दिए टॉप फोर्टी MCQ जो एग्जाम में पूछे जाएंगे क्लास इलेवन दो हज़ार चौबीस एग्जाम में। अच्छा लगा होगा लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें, फर्स्ट टाइम होंगे तो। Thank you.